नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Jharkhand Board परीक्षा 2023-24 के लिए jcert weekly test exam class ninth के हिंदी ए का आंसर की देखने वाले हैं। ये एग्ज़ाम जो है सत्रह तारीख को लिया गया था। अगर आप हिंदी ए का पेपर दे चुके हो तो आप जो है अपना आंसर मिला सकते हो कि कितना सही हुआ और कितना गलत हुआ, ठीक है। इसके अंदर कुल मिलाकर सोलह प्रश्न आपको देखने को मिलेगा और ये क्वेश्चंस जो है आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसलिए वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन आपको एग्जाम पेपर में पूछा गया था कि दो बैलों की कथा के लेखक कौन है। दो बैलों की कथा के लेखक कौन है? याद रखिएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा प्रेमचंद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? धनपत राय था। क्या था? धन धनपत राय। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको पूछा गया था कि गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए क्यों दिया? क्योंकि क्योंकि वह हीरा मोती के व्यवहार से बहुत दुखी था। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। अगर आप इस क्वेश्चन का उत्तर ग को सही किए हो तो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि कबीरदास के अनुसार ईश्वर कहाँ रहते हैं? कबीरदास के अनुसार ईश्वर कहाँ रहते हैं? प्रत्येक प्राणी के हृदय में, यानी कि ऑप्शन नंबर घ आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि कबीर के अनुसार किसी भी व्यक्ति की पहचान कैसी होती है? कुल से, रूप से, धन से या कर्म से? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कर्म से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर घ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि कबीरदास के अनुसार निष्पक्ष होकर ईश्वर का ध्यान करने वाला व्यक्ति क्या है? संत, असंत, क ख दोनों इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वहां पर आप लोगों को जो है एग्जाम तक जो है पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। जो भी वीडियो यहाँ पर इस चैनल के माध्यम से अपलोड किया जाएगा, बहुत सारे वीडियोस के पीडीएफ वहाँ पर आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में मिलेगा, जहाँ पर आप आसानी से पढ़ाई कर सकते हो एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था आपको प्रश्न संख्या सात। प्रश्न संख्या सात में आपको पूछा गया था कि अवकाश हेतु प्रधानाध्यापक को लिखा गया पत्र कैसे पत्र का उदाहरण है। देखिए प्रधानाध्यापक को लिखा गया पत्र जो है ऑफिशियल हो जाएगा, क्योंकि आप इसी स्कूल के प्रधानाध्यापक को लिख रहे हो, ठीक है। तो ये हमारा औपचारिक हो जाएगा, ऑफिशियल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि पुस्तक खरीदने हेतु पैसे की मांग करने के लिए अपने पिताजी को लिखे गए पत्र में उचित संबोधन क्या होगा। तो पिताजी को आप लिख रहे हो तो आपका जो संबोधन करोगे तो पूज्य पिताजी से, ठीक है। ऑप्शन नंबर गो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, पूज्य पिताजी। नेक्स्ट है कि निबंध के पहले अनुच्छेद क्या कहा जाता है? निबंध के पहले अनुच्छेद क्या कहा जाता है? भूमिका, निष्कर्ष, उपसंहार, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर निबंध के पहले तो ये हमारा भूमिका हो जाएगा, ठीक है, भूमिका ऑप्शन नंबर क।
सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था आपको कि निबंध का अंतिम अनुच्छेद क्या कहलाता है? निबंध का अंतिम अनुच्छेद जो है निष्कर्ष कहलाता है। क्या कहलाता है? निष्कर्ष। ऑप्शन नंबर क सही हो, ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि ललद्दत किस भाषा की संत कवयित्री थी? तो यहाँ पर अवधि, ब्रजभाषा, खड़ी बोली, कश्मीरी। तो कश्मीरी जो है आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, ललद्दत के अनुसार उपवास में रहकर सठयोग करने वाला व्यक्ति क्या बन जाता है? ज्ञानी, परम ज्ञानी, भगवान या अहंकारी? तो ये अहंकारी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि ललद्दत के अनुसार ज्ञानी का क्या अभिप्राय है? आत्मज्ञान पाने वाला, वेद ज्ञान पाने वाला, योग ज्ञान पाने वाला, इनमें से कोई नहीं। तो तेरह का सही उत्तर हो जाएगा आत्मज्ञान पाने वाला, ऑप्शन नंबर क सही होगा। मेरे संग की औरतें पाठ के रचयिता कौन है? मेरे संग की औरतें पाठ के रचयिता कौन है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा मृदुला गर्ग हो जाएगा, मृदुला गर्ग, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि लेखिका की नानी ने अपने पति के मित्र प्यारेलाल से अपनी पुत्री के लिए कैसा वर ढूंढने का आग्रह किया? आज़ादी का सिपाही, वकील, डॉक्टर या इंजीनियर? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क सही, सही हो जाएगा, आज़ादी का सिपाही हो जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन है कि लेखिका मृदुला गर्ग अपने माता पिता की कितने नंबर की संतान थी? अपने माता पिता की कितने नंबर की संतान थी? पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दूसरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ख। तो ये था आपका हिंदी का आंसर की, क्लास नाइन्थ के हिंदी ए का आंसर की। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और इस तरह के Videos देखने के लिए हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।